नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल जेडी कम्प्यूटर में दोस्तों आज की टाइबिंग स्पीड है 40 सब्द 50 मिनिट की गती से टाइबिंग शुरू होगी 5 सेकंड बाद ओके स्टार्ट साक्षी गड़त दोवारा अभियोजन का शमर्थन ना करने के कारण अभियोजन ने नेयालाई की अनुमती से साक्षी गड़ से सूचक प्रस्ण पूछे किन्तु साक्षी गड़ अपने कथनों पर इस्थिर रहे फुलिस्टॉप फरयादी खुशी लाल ने उसके दोवारा पुलिस रिपोर्ड तथा पुलिस कथन में अभियुक्त दोवारा उसको असलील सब्द उचारित करने के शम्बंद में लिखाने से इंकार किया है फुलिस्टॉप आहत चरौजी बाई ने भी अपने पुलिस कथन में अभियुक्त दोवारा उसके पती खुशी लाल को असलील सब्द उचारित करने के शम्बंध में लिखाने से इंकार किया है फुलिस्टॉप घटना के शतंत चचुदर सी साक्षी शम्भूने भी इस सम्बंध में अभियोजन का शमर्थन नहीं किया है तथा अभियोजन दोवारा सूचक प्रश्न पूँचने पर अपनी साक्ष पर इस्थिर रहा है फुलिस्टॉप पैरा लेंगे धारा दो सो चुरानुए भारतिय दंड बिधान के अपराद को प्रमारित करने के लिए लोक इस्थान या उसके नजदीग असलील सब्द उच्चारित करना तथा उसके फल सुरूप सुनने वालों को छोब कारित होना आउश्चक है फल स्टॉप फर्यादी साक्षी खुशीलाल तथा आहत चरोंजी भाई ने अपनी साक्ष में इस संबंध में कोई कथन नहीं किया है फल स्टॉप अतहां उपरोग्ट शंपून साक्ष बिशली सान उपरांद निशकर्च यह है की अव्योजन यह परमारित कराने में अस्फल रहा है की अव्युक्त द्वारा फर्यादी खुशी लाल को लोक इस्थान या उसके नजदीग असलील सब्द उचारित किये जिससे उशे वा अन्य सुनने बालों को छोग कारित हुगा फुल स्टॉप पैरा लेंगे फर्यादी खुशी लालता था आहत चरवजी बाई ने अपनी न्यायालिन अभी साक्ष में ब्यक्त किया है की घठना दिनांको उनका अभीयुक्त के साथ बिवाद हो गया था फिर चैटा चाटी होने लगी और इसी दोरान बे नीचे गिर गए थे फुल स्टॉप जिससे उन्हें चोटें आई थी फुल स्टॉप पुलिस ने उसका इलाज कराया था फुल स्टॉप डाक्टर प्रदीब गुपता ने उप्रोक्त साक्ष का शमर्थन करते हुए अपनी अभी साक्ष में बताया की दिनांग 26 दस दोहजार बारा को जिलाच के शाले बिदीशा में मेडिकल आफीशर के पद पर पदस्त रहते हुए उन्होंने थाना कोतवाली के द्वारा लाए गई फर्यादी खुशी लाल तथा आहत चरोंजी बाई का मेडिकल परिक्षण कर प्रतिवेदन तैयार किया था फुल स्टॉक प्रतिवेदन के परिशेलन चे दर्शित है की फर्यादी खुशी लाल के बाई कंधे पर कटा हुआ घाओ होना लेख बद्ध है तथा आहत चरोंजी बाई के दाहने हाथ की छोटी अंगली पर एक कटा हुआ घाओ तथा बाई भाग के अग्र भाग पर लाल रंग की सूजन होना लेख बद्ध है फुल स्टॉक आहत गळ की चोटे धारदार बस्तू से आना संभावित पाया गया था फुल स्टॉक जो के 6 घंटे के अंदर कार्ट होई थी फुल स्टॉक पर्थम शूचना रिपोर्ट में गटना गटना 8 बजे की गटत होना बताया गया है तथा रिपोर्ट 8 पेंटालीस बजे लेकबद की गई है तथा मेडिकल रिपोर्ट के अनुशार मेडिकल परिक्षान 9 तीस वा 9 पेंटीस बजे की आ गया है फुल स्टॉक जिससे इस पस्ट है की मेडिकल परिक्षान बिना किसी बिलंब की किया गया है फुल स्टॉक स्टॉक जिसस परिक्षान और पहां परिक्षान बिलंब की क्ष़प अभ रिए और परिक्षान